नमस्कार, मैं हूं सुमैया अंसारी और आप देख रहे हैं यूथ कॉर्नर। ये खबर है नगर पंचायत बदलापुर जौनपुर से। 9 फरवरी 2021 की रात करीब 9 बजे तीन नकाबपोश बदमाश बदलापुर के किराना की दुकान के व्यवसायी मनीष गुप्ता पुत्र जियालाल गुप्ता की दुकान पर आकर तमंचे के बल पर लगभग चालीस हजार रुपया लूट ले गए। पीड़ित ने बताया कि मैं अपनी दुकान पर ग्राहक को सामान दे रहा था कि एक बाइक पर तीन लोग सवार होकर आए, जिसमें दो लोग हमारे दुकान पर आए और एक लोग बाइक पर ही बैठा था। दोनों लोगों का मुंह नकाब से ढका हुआ था। कहने लगे एक लाख रुपए निकालो। हमारे द्वारा मना करने पर असलहा दिखाते हुए हमारे गले से लगभग चालीस हजार रुपया निकालकर फरार हो गए, जिसकी सूचना हमने स्थानीय कोतवाली बदलापुर में लिखित तहरीर देते हुए घटना की जानकारी से अवगत कराया। पुलिस घटना की छानबीन में जुटी हुई है। घटना की सूचना मिलने पर जौनपुर के पुलिस अधीक्षक राजकरण नैयर जी भी घटना की जानकारी लेने के लिए घटनास्थल पर पहुंचे और पीड़ित से घटना के बारे में पूरी जानकारी लेने के बाद उन्होंने बदलापुर के क्षेत्र अधिकारी अशोक कुमार सिंह तथा कोतवाली इंचार्ज मधुप कुमार सिंह को आरोपियों के खिलाफ घटना की पूरी जांच करने तथा आरोपियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने के लिए आदेशित किया। लूट की इस घटना से व्यापारियों तथा क्षेत्रवासियों में दहशत का माहौल बना हुआ है। उनका कहना है कि दिन प्रतिदिन लूट की वारदात निरंतर बढ़ती ही जा रही है, जबकि बदलापुर कोतवाली इंचार्ज मधुप कुमार सिंह मैं फोर्स जगह जगह पर बदमाशों के खिलाफ दबिश दे रहे हैं। इस मौके पर वहां हेड कांस्टेबल दिग्विजय यादव, हरिकेश यादव, संजय सिंह आदि पुलिस टीम मौजूद थी।
पूरी जानकारी जानते हैं मनीष कुमार गुप्ता से।
जी हाँ। दो एक मोटरसाइकिल पे तीन तीन बदमाश आए और दो मोटरसाइकिल से उतरे, एक मोटरसाइकिल पे ही रह गया और दो लोग आए, हम हमारे एक कस्टमर था, दोनों को तमंचे को दिखा के दोनों दुकान के अंदर करके और गले पर से हमको हटा के पीछे ले गए और अपने हाथ से हमारे गले के सारा वो कैश लूटे, लमसम पैंतीस से चालीस हज़ार के बीच में रहा होगा।
नहीं, लग आने के बाद सबसे पहले उन्होंने आपसे क्या कहा?
आने के बाद उन्होंने कहा सारा कैश निकालो, लमसम एक लाख रुपए निकालो, इस तरीके का उन्होंने कहा। इसके बाद हमारे जेब में जो था पैसा, हमने पहले उसको पैसा दिया। इसके बाद वो उससे संतुष्ट नहीं हुआ, फिर आके हमको पीछे करके अपने हाथ से सारा कैश ले गए।
तो कितने लोग अंदर आए थे?
एक लोग आ, अंदर आया था, एक लोग बाहर ही खड़ा था।
तो क्या दोनों लोगों के पास तमंचा था?
दोनों पास था।
आप सीसीटीवी कैमरा यहाँ पर एक्टिव है कि नहीं?
हाँ, सीसीटीवी कैमरा है। आए थे दो, दोनों का कैच हुआ है, लेकिन फ़ोटो क्लियर नहीं हो पाया है, वो चूँकि वो मफरल से मुँह को बांधे हुए थे।
तो पुलिस प्रशासन की यहाँ पर क्या प्रतिक्रिया जताई जा रही है?
वो जो है पुलिस अपना जो है कार्य कर रहा है।
जैसा कि अभी यहाँ पर सुना कि जौनपुर के ये पुलिस अधीक्षक है राजकरण नैयर जी भी यहाँ पे आए थे।
दिए हैं कि जल्द से जल्द।
अपराधी को गिरफ्तार किया जाएगा।
ये खास रिपोर्ट थी कैमरामैन कृष्णा के साथ संवाददाता धर्मेश शर्मा की। आज की खबर में बस इतना ही। ऐसी खबरों को देखने के लिए जुड़े रहें यूथ कॉर्नर के साथ।